तो कैसे आतो बोग कल की जो strategy record करी इसको record करके दिल से बहुत अच्छा लगा मैंने आपको क्या बोला है मेरे चैनल पर आपसे कुछ भी clickbait है नहीं आएका बहुत लंबा वीडियो था पर बहुत detail में समझाया आज से भी यह होगा दो बाते मैंने आप सभी को बताई थी मेरी trading strategy की जो accuracy है आप मुझसे नहीं पूछेंगे आप खुद कमेंट करके बताएंगे मैं तो जूट बोल सकता हूँ ना 100% accuracy है आप क्या कर लेंगे और दूसरा यूटिब पर और वर्ड़ पर कोई सी trading strategy नहीं है जो no loss हो जो भी यूटिबर बोल रहे हैं वो fraud कर रहे हैं अगर ज 40% से जादा accuracy जो आपको profit देखे जाएंगे आपको YouTube पर 90% वाली भी नहीं दे पाएंगी ऐसा claim कैसे कर सकता हूँ उसे भी justify करेंगे जितनी भी strategy कल से आ रहे है वो सब 1-2 risk to reward है इस पे आईगी risk to reward का मतलब क्या है जितना पेशा लगाया उसमें आपको return क्या मिला अगर 200 का profit मिलेगा अब माल दीजिए आपने यहां 40% की accuracy से क्या करा 10 ट्रेट लिए चार में profit और 6 में loss minimum अगर आप दुक्का भी मारेंगे तो भी आपको 5 profit 5 loss होते हैं मैं तो सबसे bare minimum बता रहा हूं तो आपको अगर 4 में profit हुआ तो वो कितने का होगा 800 का और जो 6 में loss हुआ वो मुझे बताएंगे accuracy कितनी है क्योंकि अगर मैं इसे backtest करूँगा मेरी accuracy 70% होगी और जाता भी हो सकती है क्योंकि मुझे पता है कि इस trade को avoid करना है और जो बिल्कुली नया beginner आया है उसकी accuracy 40% तो होगी इससे कम तो हो नहीं सकती मैंने बहुत beginner को दी इससे ज्यादा ही आई है इसा नहीं दो trade में profit हुआ 10,000 का और बाकी जो losses थे वो थे हमारे कितने 20,000 के दूसरे YouTube चैनल पर आपको यह ही मिलता है मेरे पर नहीं मिलेगा और जितने भी वीडियो बताऊंगा किसी भी trade को skip नहीं करूँगा तो live chart पर ही समझेंगे अब मैं आपको आज का यह जो setup है बन बना दिया है तो कोई value नहीं कर रहा है अब यही 500,000 रुपे में बेशता है तो सब message करके पुछते सर प्रमो कोड लगाई है हम 600-700 में खरी देंगे पूरा मन लगा के देखेंगे इसे देखेंगे तो जितनी भी accuracy है आपकी वह 10% तो minimum बढ़ जाएगे क्योंकि आप समझ सक क्या करा है मैंने bank nifty का chart लगा है bank nifty के chart में 5 minute time frame का use कर रहा हूँ अब आप इसे वर्ल्ड के किसी भी chart पर यूज कर सकते हैं तो कल से जाके आप लगा देंगे बिलकुल नहीं पहले इसकी practice करेंगे तब ही आप अपना real capital apply करेंगे यह हर किसी chart में काम करेंगी मेंने नहीं क आप बोलने से कुछ नहीं होता अगर आपको इसे use करना है किसी भी chart पर तो बिलकुल यूज करिए technical analysis चेंग नहीं होता है क्या पता है किसी चार्ट पर काम करें किसी पर नहीं करें पर मैंने आज तक इसी strategy नहीं देखी है जो किसी चार्ट पर काम नहीं करती है तो ठीक है पर हमारा time waste होगा चलिए indicator apply करते है इंडिकेटर के option प्याएंगे सबसे पहले यहाँ पर सर्च बार open होगा वही आपको पता ही है इतने time शे आप video देख रहे होंगे सबीचे यहाँ पर सबसे पहले आपको PSR लिखना है जैसे ही आप PSR लिखेंगे तो दूसरा indicator आजाएग इस पर लिख करके इसे apply करेंगे पहला indicator apply हुआ तीनों लगातार apply कर लेता है फिर PMX लिखेंगे यहाँ पर पी मेक्स ही लिख लीजेगा तो टाइप कर दीजेगा पी मेक्स तो जैसे ही आप पी मेक्स लिखेंगे तो यहाँ पर एक indicator आ रहा होगा आपको पांट फेर इसे apply करिएगा नाम profit सुनके यूँ मत सोचेगा 90% accuracy हो जाएगी अगर आप टेस्ट करेंगे तो 50-60 तो करी लेंगे टेकनिकल एनालिस को सिखने के बाद तो आप मिञ मिनिमम 60% निकाल लोगे 60% से क्या हो जाएगा चरेपगा पर चार में क्या हो जोगा बाराश को का profit और चारच को रोगा और इस लोस को को मीनिमाईस करने का तरीप ही वीडियो के वीजियो में बताँ हुआ तो कि जब महीने का एंट होगा ना तो मंत आपका क्या होगा ग्रीन होगा जो आप पहली बार देखेंगे अरे यह तो थोड़ा रूड हो गया सोरी यह नहीं मतलब आप सभी एच्छे ट्रेडर हैं आपने देखा होगा पर जो लोसेज में फच चुके हैं वह पहली बार ग्र को मिलता नहीं है इंडिकेटर के पर आईएगा और यहाँ पर ADX लिखेगा और आप फिर यहाँ पर पहला इंडिकेटर आएगा यह बिक जोई वाला आपको यह इंडिकेटर पर इस पर अतो प्रीज समझ सकते हैं पर अगर थोड़ी बिगनर से थो थोड़ा ध्यान से समझेगा सबसे पहले PSR पर आएंगे PSR पर आने के बाद यह जो स्टार्ट है यहां पर आपको एक एक जिरो है यह पहले बढ़ाते जाना है यह जो long state feeling है absolute इसमें कैं क्या कर लो below bar और यह जो short है इनमें किया करेंगे अब बार करेंगे फाइनल Flora क्रों करनेके बाद OK करींगे अब यह brut yaş सिफ्टाइल पर आना यह जो मुविं एवरेज लाने डिसेबल बाइशिएबल डिसेबल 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 अप्षेंट हाइटर अपकी मर्ज़ी है इससे कुछ नहीं होगा इससे डिसेबल करेंगे यहां अप। option फिल होके आ रहा है तो यह नहीं आएगा और इसे highlight करेंगे तो इससे आप पता चल जाएगा green color green color का मतलब क्या होगा आप wine का trade ले रहे हैं और rate color का मतलब आप selling का ले रहे हैं अगर आप इसकी opacity बढ़ात जाएंगे तो यह live है और अच्छे से दिखने लगेगा पर 10-15 रही रहने देता हूं क्योंकि मुझे आपको detail में समझाना है आपकी मर्जी पर छोड़ दिया अब मैं आऊँगा ADX पर ADX पर पहला option और second option को enable level, third option disable और level is disable यह style पर मिलेगा input पर changes मत करना अब style पर एक और change कर लेना यह line अभी बहुत पतली दिख रही है अगर आप खुद rate करने है तो आप के लिए ठीक है पर मैं आपको समझा रहा हूं तो मैं इसकी thickness बढ़ा रहा हूं ताकि मुझे दूर से यह दिख जाए red line में भ पेंट करती थी आपको करना है करें नहीं करना ही नहीं करें अब चार्ट को थोड़ा सा ओर जूम इन कर लें ताकि अब detail में समझ सेके अब क्या कर सकते हैं यह strategy को हमें का यूज करना है हम निफ्टी में यूज करें निफ्टी में 5-minute time frame में हमने यह apply कर ली अब चार्ट को करेंगे क्योंकि अब मैं आपको समझाने वाला हूं तो प्लीज अब और फोकस से देखेगा क्योंकि अब हम और detail में जाएंगे यहां से मैं चार्ट को जूम कर रहा हूं जूम करने के बाद दो चीज ध्यान में देनी है सबसे पहले आपको क्या देखनी है कि जब आपको यहां पर एक बाई का signal मिलेगा उससे पहले आपको देखना है कि यह आपका रेट कलर की लाइन है केंडल स्टिक इसके ऊपर क्लोजिंग दे क्लोजिंग फ्रेश होनी चाहिए जैसे आप देख सकते हैं यह बड़ी केंडल ने पहली बार इस रेड लाइन के ऊपर क्लोजिं है आपको बाई के लिए चाहिए ब्लू डोट केंडल के नीचे यह हो गया आपका सेकेंड रूल और जो थर्ड रूल है आपको साहिए एक बाई का सिगनल जो आपको यहां पर मिला अब हमें चार्ट को और जूम इन करना पड़ेगा थोड़ा सा कंजेस्ट हो रहा था मामल बनने लगा है ना जब ब्लू डोट नीचए बनने लगा तो इस कैंडल का कलर क्या देख सकते हैं इस कैंडल का कलर रेड है बाइंग ट्ष्न बहान फूसे अल्के बहु और एक डिए रिवाह नहीं बनती है तो आप फिर से बवेट ऒठ करते हैं रिप इसे बाद वाली केंडल पर आएंगे अब यह केंडल ग्रीन कलर की है अब इस पर काम सारा खतम नहीं हुआ है इस केंडल पर आपको क्या चेक करना है कि यह जो आपका ADX इस इंडिकेटर है इसमें ग्रीन लाइन उपर होनी चाहिए और यह जो रेड लाइन नीचे होनी चाहिए मतलब क्रोस अप हो जाएगा यहां देखी सकते हैं यह गई क्रोस करके यह जो क्रोस अप है यह होना चाहिए जिस केंडल पर आप एंट्री करेंगे तो इस केंडल की क के लोग पर आप क्या रखेंगे इस्टोप लोग तो वही रखते हैं सबसे पहले इतनी मेहनत के बाद जब आपको एंट्री मिली है तो आप इस केंडल की लोग पर रखेंगे अपना इस्टोप लोग अब यहां से आपको पहली चीज क्या देखनी है दो एड़ांस पोइंट कर लेना बाइंग के ट्रेंड में और वो कितना होना चाहिए 17,900 का यह जो इसके सबसे ज़्यादा पायस है तो इंद मनी या इंद मनी का कोल अप्शन बाय करना आउट ओप दमनी का मत करना ओप्शन दो या चार रूपए के आपको सस्ते दिखेंगे पर सबसे ज़्यादा होता है अगले कभी वीडियो में समझेंगे थोड़ा एडवांस कॉंसेप्ट है पर आउट ओप दमनी क्या होते हैं रिस्की होते हैं यह तो समझ गया इस केंडल की क्लोजिंग पे अब सेम केंडल के लो पे आपको स्टोप लोस रखना था स्टोप लोस रख लेंगे वेसे सार लोगों के साथ हुआ होगा यहां करते हो एंट्री मार्केट डाउंसाइड में आपका स्टोप लोस उड़ाता है और अपसेट चले जाता है इसलिए नहीं हो इसलिए दो पॉंट में कुछ होगा नहीं और यह प्रोफित में आपका केल्कुलेट हो जाएगा आपकी जो दो इससे चार पॉंट का प्रोफित कराते हैं उससे बहुत ज्यादा होगा मेरा प्रोफित अगर आप 50% भी कर लोगे यह तो मैंने आपको स्टार्डिंग में ही प्रूफ करके बता गया अब जितना रिस्क को उससे डबल आपको प्रोफित लेना था यहां चार गुना है पर आप कितने पर सिंखेंगे । दो गुना पे चार गुना यहां आपको यह हुए। कितने का हो जाएगा दोसों का बुक कल लेंगे अब एक और चीज बताने थी अगर आपने में टेक्निकल एनालिस कोर्स देखेंगे तो आप क्या समझेंगे बहले ही एक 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 बुलिश केंडल है वीक मतलब यहां पर जो बुल से अपसाइड ले जाने वाले वह इतने वीक ह च्नल केंडल होता ना तो आपके अकाउंट है उसमें शो होगा फिर से ठीटेल होगे थोड़ी फिलोसफिक माफ करना इदर उदर निकल जाता हूं वही अब चलिए अगला ट्रेड है उसे कवर करेंगे इससे पहले आपको जो प्रोफिट वाला ट्रेड है और लोस वाला ट्रेड है वह कहीं पर भी मिल बना करेंगा इसको कीशे के कको भी नहीं करां गिए इस से पहले еньशार क्लोसिंघर मिल रही है इस यहा sed प्रिज MOM के उपर ब्लूर्य प्र प्रेट ऐंडरी थी लायटल से और यहां पर सेकेंडरी है इन्टल्य हो गई देखें लेकि इस केंडल पर आमको क्या एक यहांCar बहुत बनाक candle के नीचे तहा जाके बनाए यह जो पहली ग्रीन candle बनी इस पर बना candle के नीचे यह blue dot buy का signal चाहिए था जो यह रेट candle पर मिला वही बोला था कि हम क्या करेंगे ग्रीन candle पर तो गूम फिर के बाद सारी इसी candle पर आ रही है और इस केंडल पर आपको entry लेनी है तो क्या होना चाहिए green line उपर red line नीचे है green line उपर बिल्कुल है तो इस candle की closing पर entry same candle के लोग पर क्या रखना है stop loss रखना है तो वही advance point cover करेंगे और हम क्या करेंगे इस candle की closing price है उस पर entry लेंगे same candle के लोग पर अपना वही रखेंगे stop loss रखेंगे अब मान लीजिए आप मेरे करोड़ आपने इसमें एक करोड का risk लिए आपका profit कितने पर बुक करेंगे आप दो करोड़ पर तो यह जो दो करोड़ का profit है क्या हमें हीट होगा आच तो यह तो दो करोड़ का है यह दो ट्रेड लिए दोनों में profit हो गया यह तो बात ही चाहिए उस तो चल जाए अब चलिए फिर से लाइब मार्केट पर आ जाते हैं सेलिंग का परेला trade यहां मिलेगा वह समचा रहा हों फिर से लाइचे समझेंगे सबसे पहले रेड लाइन के नीचे रेड कलर की candle closing दे लिंग का ले रहे हैं सेल का signal मिलना चाहिए पेराबोलीक सार केंड्र के ऊपर बनना चाहिए लेड लाइन है ग्रीन लाइंच से ऊपर होनी चाहिए बाइंग के सारा काम ही अपोजिट हो गया तो अब हमारा काम भी क्या करना है इस इस उपर आपको सारी केंडिशन फो लो ह से वह रखेंगे बोल नहीं रहा हूं करके दिखा गया है चलिए अब हम यह सारी चीज़े कर लेते हैं बोल तो बहुत लिए अब यह आ गए हम शोट पोजिशन टूल पे इस केंडल की क्लोजिंग पर वही बनाई बढ़ी आशी एंट्री और सेम केंडल का हाई था 35 तो हमारा factpage K बिहांगे zeros वाला यहां पर बताऊंगा लॉस वाला चलो आओ चोथे त craft में आपको रहा है दूर से देख ये समझ रहाँ में कैसे होगा लॉस चलो जलो जलरी शिखाfold करते हैं यहां पर में लोस से ही बताऊंगा इसको फिर भी चलो यहां पर भी कहा से प्रोफिट हो गया यार जब में खुद तो ट्राय करा था तब तो लोस था चलो आख बता देता हूं यहां क्या देखेंगे इस केंडल ने क्या करा रेड लाइन के नीचे क्लोजिंग थी यह डोजी इसके नीचे क्लोजिंग मिली और यह तो नहीं था पर हो गया है तो क्या करेंगे क्लोजिंग पर अपनी बना रहे हैं रेड लाइन के नीचे क्लियर के किसे को डाउट हो तो कमिट में पूच सकते हैं यहां पर वोही बनाए अपनी एक शोर्ट सेल की पोजिशन सेम यह थोड़ा प्लस करना था मैननस कर दिया ठीज़ाइब हम रापके फ़लो हुए एंस daytime पर प्रूपे उसचलियों पर फर्विट हो गया अगर इस ंंडल पर आपके सारे रूल फोलो पर था तो आप इस केंडल के क्लोजिंग पेंट्री लेते और सेम केंडल के हाई पे रखते अपना इस्टोफ रोस एडवांस पॉइंट बताया था वही समझा रहा हूं दियान से समझना तो अब आप क्या गरते जितना आपका रिस्क था उससे डबल प्रोफिट लेते यहां सारे र इसे कम करने का तरीका है वह समझेगा वह क्या है अगर आपको यहां पर अपना एंट्री करी है और आपका प्रोफिट यहां पर रिस्क लिए यहां 10 का लिया 10 का मान के चलेंगे यहां आपने 10 का रिस्क लिया और यहां पर आपको 10 का प्रोफिट दिखाने लगा जैसे ही आपको 10 का प्रोफिट दिखाने लगेगा आप अपने यह जो रिस्क है इसे 0 करेंगे यहां आप 10 का रिस्क नहीं लेंगे 0 क्यों करेंगे यहां अगर मार्केट यहां से अप स्यट चले गया तो आपको टोटल लोस कितना हो जाएगा टोटल लोस तो आपको 20 का हो जाएगा न भले यह आपका रिक्ष्क 10 ता पर आप तो यह 8 का प्रोफिट है यह बहले ही आपका यह जो 10 का profit है यह छूड़ गया पर आपका यह जो 10 रुपे का risk है आपने यह protect कर लिया अगर आप risk को क्या करना सिख गया मिनिमाईस करना तो आपका profit maximize हो जाएगा 40% की accuracy मानके चलिए चार ट्रेड में profit होगा कितने का 800 का छे ट्रेड में loss होगा होना कितने का था 600 का पर अगर आपने एसा करके एक भी risk बचा लिया मैं बोल रहा हूँ एक पर आप minimum दो बचाएंगे दो कैसे बचाएंगे practice से एसा थ 300 में 33 नहीं यह तो 50% हो गया बहुत ज्यादा अंतर हो गया ना तो ऐसी ऐसी चीज़ा आपको better trader बनाएंगी वीडियो का subscribe करके रखथा दो महिने तक एसी strategy लाओंगा पूरे YouTube पर नहीं देखे होगे 40% accuracy से भी इतना बढ़िया profit दिखाएंगे जो आप भूल नहीं पाएंगे पर यह accuracy आप कितनी लेके जाएंगे मेहनत करेंगे और यह 70% तक लेके जाएंगे और यह चांद तक जाएगी strategy ठीक है वीडियो पसंद आई हो तो आपको पता है क्या करना है और नहीं बता तो चैनल को अंसब्सक्राइब कर दीजेगा और वीडियो को दिस्लाइक कर दीजेगा क्योंकि फ्रोड भी तो हो सकता है